हेलो फ्रेंड्स, यदि आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो या आपको शौक है नॉवेल्स, पोइट्री और स्टोरी पढ़ने का, तो आइए हमारे चैनल gk with masti sandeep goyal पर। यहाँ आपको बेहतरीन से बेहतरीन उपन्यास, कहानी और कविताएँ मिलेंगी और पढ़ने के लिए काफ़ी ऑडियो बुक्स मिलेंगी। तो अगर आपको ये पसंद आए तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना न भूलिए।
अर्थशास्त्र की शाखाएँ। अर्थशास्त्र की दो प्रमुख शाखाएँ हैं। पहला, वैयक्तिक अर्थव्यवस्था। इसके अंतर्गत व्यक्तिगत स्तर पर अर्थव्यवस्था के मूलभूत सिद्धांतों का अध्ययन किया जाता है। व्यक्तिगत स्तर से तात्पर्य व्यक्ति या फर्म है। व्यक्ति अथवा फर्म के संदर्भ में बाजार की स्थिति, आय, व्यय, उत्पादन, वितरण, विक्रय, वित्त प्रबंधन आदि विषयों पर विचार किया जाता है। दूसरा, राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था। इसके अंतर्गत राष्ट्रीय स्तर पर कुल मिलाकर आय, व्यय, उत्पादन, प्रति व्यक्ति आय, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वाणिज्य, बेरोजगारी, मुद्रास्फीति, महँगाई, राष्ट्रीय लाभ हानि, विदेशी मुद्रा, बैंकिंग, अर्थनीति आदि विषयों का अध्ययन किया जाता है। दूसरा, वैयक्तिक अर्थव्यवस्था के प्रभावी तत्व। पहला, बाजार की स्थिति। वैयक्तिक अर्थव्यवस्था में बाजार एक महत्वपूर्ण प्रभावी तत्व है। इसके अंतर्गत क्रेताओं और विक्रेताओं का अंतः संबंध महत्वपूर्ण है। बाजार की मांग और उत्पादकों द्वारा आपूर्ति का परस्पर संबंध अर्थव्यवस्था को प्रभावित करता है। उत्पादकों और विक्रेताओं में परस्पर स्पर्धा और एकाधिकार की भावना बाजार की स्थिति और वस्तुओं के मूल्य में क्रांतिकारी परिवर्तन लाते हैं। पेज नंबर 211। न्यूट्रॉन तारा। सुपरनोवा में विस्फोट के कारण तारे का नाभिक टूटकर निष्क्रिय हो जाता है। यह सिकुड़कर अत्यधिक घनत्व से युक्त हो जाता है। 20 किलोमीटर व्यास के पिंड में सूर्य से तीन गुना भार होता है। कृष्ण गर्त, ब्लैक होल। जब सुपरनोवा टूटकर सिकुड़कर ठोस और कृष्ण वर्ण का हो जाता है तो वह दिखाई नहीं देता, परंतु घनत्व के कारण उसका गुरुत्वाकर्षण इतना अधिक हो जाता है कि इसके पास से गुजरती हुई प्रत्येक वस्तु इसमें समा जाती है। इसमें प्रकाश भी समा जाता है, इसलिए इसे कृष्ण गर्त कहते हैं।
पेज नंबर 210 तीसरा उल्का। उल्काएँ प्रकाश की चमकीली धारी के रूप में दिखाई देते हैं, जो आकाश में क्षण भर के लिए दमकती हैं और लुप्त हो जाती हैं। इन्हें टूटते हुए तारे भी कहते हैं। उल्काएँ क्षुद्र ग्रहों के टुकड़े तथा धूमकेतुओं द्वारा पीछे छोड़े गए धूल के कण होते हैं। पेज नंबर 211 न्यूट्रॉन तारा। सुपरनोवा में विस्फोट के कारण तारे का नाभिक टूटकर निष्क्रिय हो जाता है। यह सिकुड़कर अत्यधिक घनत्व से युक्त हो जाता है। 20 किलोमीटर व्यास के पिंड में सूर्य से तीन गुना भार होता है। कृष्ण गर्त, ब्लैक होल। जब सुपरनोवा टूटकर, सिकुड़कर ठोस और कृष्ण वर्ण का हो जाता है तो वह दिखाई नहीं देता। परंतु घनत्व के कारण उसका गुरुत्वाकर्षण इतना अधिक हो जाता है कि इसके पास से गुजरती हुई प्रत्येक वस्तु इसमें समा जाती है। इसमें प्रकाश भी समा जाता है, इसलिए इसे कृष्ण गर्त कहते हैं। पेज नंबर 212 अर्थशास्त्र के सिद्धांत। पहला, अर्थशास्त्र की आधुनिक परिभाषाएँ। अर्थशास्त्र समाज विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत व्यक्ति और राष्ट्र के स्तर पर उत्पादन, वितरण और वस्तुओं के उपभोग से संबंधित अर्थव्यवस्था का प्रबंधन किया जाता है। अर्थव्यवस्था की सबसे पहले परिभाषा एडम स्मिथ ने 1776 में इस प्रकार दी है। अर्थशास्त्र वह शास्त्र है जिसके अंतर्गत राष्ट्रीय संपत्ति की प्रकृति और उसके कारणों पर विचार किया जाता है। इस शास्त्र का नाम उसने राजनीतिक अर्थव्यवस्था दिया था। जे बी से ने 1803 में इसे वह विज्ञान बताया जो धन के उत्पादन, वितरण और उपभोग का अध्ययन करे। एल्फ्रेड मार्शल ने 1890 में अपनी पुस्तक अर्थशास्त्र के सिद्धांत में माइक्रो इकोनॉमिक्स को भी सम्मिलित किया और अर्थशास्त्र को वह विज्ञान बताया जिसके अंतर्गत मनुष्य और मनुष्य के व्यवसायों का अध्ययन किया जाता है। लियोनल रॉबिन्स 1932 में ने इसे मानव व्यवहार, उसके साधन तथा उसके अभावों के अध्ययन का शास्त्र बताया। अर्थशास्त्र की शाखाएँ। अर्थशास्त्र की दो प्रमुख शाखाएँ हैं। पहला व्यक्तिक अर्थव्यवस्था। इसके अंतर्गत व्यक्तिगत स्तर पर अर्थव्यवस्था के मूलभूत सिद्धांतों का अध्ययन किया जाता है। व्यक्तिगत स्तर से तात्पर्य व्यक्ति या फर्म है।
व्यक्ति अथवा फर्म के संदर्भ में बाज़ार की स्थिति, आय, व्यय, उत्पादन, वितरण, विक्रय, वित्त प्रबंधन आदि विषयों पर विचार किया जाता है। दूसरा, राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था। इसके अंतर्गत राष्ट्रीय स्तर पर कुल मिलाकर आय, व्यय, उत्पादन, प्रति व्यक्ति आय, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वाणिज्य, बेरोजगारी, मुद्रास्फीति, महँगाई, राष्ट्रीय लाभ हानि, विदेशी मुद्रा, बैंकिंग, अर्थनीति आदि विषयों का अध्ययन किया जाता है। दूसरा, वैयक्तिक अर्थव्यवस्था के प्रभावी तत्व। पहला, बाज़ार की स्थिति। वैयक्तिक अर्थव्यवस्था में बाज़ार एक महत्वपूर्ण प्रभावी तत्व है। इसके अंतर्गत क्रेताओं और विक्रेताओं का अंतः संबंध महत्वपूर्ण है। बाज़ार की मांग और उत्पादकों द्वारा आपूर्ति का परस्पर संबंध अर्थव्यवस्था को प्रभावित करता है। उत्पादकों और विक्रेताओं में परस्पर स्पर्धा और एकाधिकार की भावना बाज़ार की स्थिति और वस्तुओं के मूल्य में क्रांतिकारी परिवर्तन लाते हैं। पेज नंबर 213 दूसरा, उत्पादन मूल्य एवं क्षमता। बाज़ार की मांग के अनुसार उत्पादन करना अर्थशास्त्र का प्रमुख सिद्धांत है। यदि आवश्यकता से कम उत्पादन होगा तो आपूर्ति की कमी के चलते वस्तुओं का मूल्य स्वतः ही ऊँचा होगा। आवश्यकता से अधिक उत्पादन होने पर वस्तुओं का मूल्य गिर जाएगा। तीसरा, विशेषज्ञता। बाज़ार में एक वस्तु की मांग के लिए विविध कंपनियों के द्वारा जो उत्पादन किया जाता है, उसमें उत्पाद की गुणवत्ता और उत्पादन की विशेषज्ञता महत्वपूर्ण है। उच्च तकनीक से बने हुए उत्पाद बाज़ार में ऊँची कीमत पर बिकते हैं और उनकी मांग सदा बनी रहती है। चौथा, आपूर्ति एवं मांग। बाज़ार में वस्तु की आवश्यकता को मांग कहते हैं। बाज़ार में उस वस्तु को उपलब्ध कराना आपूर्ति कहलाता है। आपूर्ति एवं मांग का सिद्धांत अर्थशास्त्र का सर्वाधिक महत्वपूर्ण सिद्धांत है।